Hello and hi beautiful soul, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं गाइस, खुश हैं, पॉजिटिव हैं, खुद का ध्यान रख रहे हैं और सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं और अपनी अपनी सोल पर्पस की ओर आगे बढ़ रहे हैं बहुत सारी पॉजिटिविटी के साथ। आज की वीडियो full Moon से रिलेटेड होने वाली है। full Moon को आपको क्या क्या करना है मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक सब कुछ बताने वाली हूँ। तो full Moon Guidance ये वीडियो है, आपको क्या क्या करना है और क्या क्या नहीं करना है सब कुछ जानने वाले हैं आप। तो इस टॉपिक में इंटरेस्टेड है तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहेगा। एंड अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को और जानते हैं कि आपको उस दिन क्या-क्या करना चाहिए और किन-किन चीज़ों को पूरी तरह से अवॉइड करना चाहिए। सबसे पहला काम, आप मॉर्निंग में जैसे ही उठते हैं ना, जैसे ही आपकी आँख खुलती है, यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड कीजिए। इतना सारा thank you बोलिए, इतना सारा thank you बोलिए कि यूनिवर्स खुश हो जाए और आपकी झोली में आपकी वो सारी विशेष डाल दें जिसके लिए आप बहुत सारी टेक्निक करते हैं, रिचुअल्स करते हैं, बहुत सारा मैनिफेस्टेशन करते हैं। अगर आप चाहें तो मेरी चैनल पर वीडियोस भी हैं जिसमें ग्रैटिट्यूड मेडिटेशन है, उसे भी आप फॉलो कर सकते हैं मॉर्निंग में, या फिर आप सिंपली खुद से बोल सकते हैं thank you universe उन हर चीज़ों के लिए जो मेरे पास अभी मौजूद हैं, और thank you उस हर चीज़ के लिए जो मेरी लाइफ से चली गई हैं, क्योंकि वो मेरे लिए नेगेटिव थी और जो मेरे पास है उसके लिए बहुत ज़्यादा thank you, क्योंकि ये मेरे लिए बहुत ख़ास है। चाहे कोई पर्सन हो, चाहे कोई समय हो, कोई चीज़ हो, हर चीज़ों के लिए। अगर आप हेल्दी हैं ना तो आप उस चीज़ के लिए भी ब्रह्मांड का शुक्रिया अदा कर सकते हैं। मेडिटेशन के बाद आपको अपने हाउस की क्लींजिंग करनी चाहिए। कैसे करनी है तो मैं बहुत सारी वीडियोस इसके लिए अपलोड कर चुकी हूँ कि अपने हाउस की क्लींजिंग कैसे की जाती है। पहली क्लींजिंग होती है पोछा जब आप लगा रहे हैं ना, उस पानी में मुट्ठी भर नमक डाल दीजिए, उससे आप घर का पोछा लगाइए। अगर गुरुवार का दिन पड़ता है कभी भी तो गुरुवार को नहीं लगाना चाहिए। इस बार गुरुवार के दिन पूर्णिमा नहीं पड़ रहा है, इसलिए आप लगा सकते हैं। दूसरा काम आपको क्या करना है क्लींजिंग के लिए, आप ब्लैक वाला धूप जला के और अपने हर रूम में, हर कोने में, हर चीज़ में उसे दिखाइए। पहले एंटी क्लॉकवाइज दिखाइए तीन बार, फिर आप क्लॉकवाइज दिखाइए। ऐसा करने से नेगेटिविटी रिलीज़ होगी और पॉजिटिविटी आपके घर में आकर्षित होगी। इसके अलावा आप सेजिंग भी कर सकते हैं। सेजिंग क्या होती है तो आप देख सकते हैं, अमेज़ॉन पे भी मिल सकता है, फ्लिपकार्ट पे भी मिल सकता है। स्मज स्टिक होता है और अफ्रीकन स्मज स्टिक सबसे अच्छा होता है, तो आप उसे परचेज़ कर सकते हैं और उससे आप अपने हाउस क्लिनजिंग कर सकते हैं। इसके अलावा आप तेज पत्ता, कपूर, लौंग, इलायची, बहुत सारे ऐसे हर्ब्स हैं जिससे कर सकते हैं। दालचीनी भी बहुत इफ़ेक्टिव है। इसके अलावा अगर आपके पास कुछ नहीं है, उपला है ना, आप उससे भी कर सकते हैं। लेकिन आपको full Moon के दिन अपने हाउस की क्लिनजिंग ज़रूर की ज़रूर करनी चाहिए। इससे एनर्जी चेंज होती है, क्योंकि वैसे भी full Moon और न्यू मून को सब तरह की एनर्जी चेंज होती है, चाहे मटेरियलिस्टिक हो या हम लोग जैसे ह्यूमन हैं उनकी एनर्जी हो, सारी एनर्जीज चेंज होती है, चाहे नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो। full Moon की बात करें तो full Moon को कुछ ज़्यादा ही इफेक्ट दिखता है इसका। इसके बाद आप अपने घर में घी का दिया ज़रूर दिखाएं जिसमें दो लौंग डाल लें, आपको इसका इफ़ेक्ट भी बहुत अच्छा दिखेगा। आपके घर में अगर पॉजिटिविटी फील नहीं होती थी वो होने लगेगी, मनी का फ्लो रुक गया था वो बढ़ जाएगा, धीरे धीरे आपको सब कुछ स्टेबल लगने लगेगा। इसके बाद आप अपनी बॉडी की क्लिनजिंग करेंगे। वो कैसे? आप नहाने के पानी में मुट्ठी भर नमक डालिए, उस पानी से नहाइए। ये पानी अपने सर के ऊपर नहीं डालना होता है। Then आप सिंपल वाटर से भी ज़रूर नहाएंगे, क्योंकि नमक वाला पानी शरीर पर ज़्यादा देर नहीं रहना चाहिए। जब भी आप सॉल्ट बाथ लें तो ध्यान रखें कि आपको ये फील करना है कि मेरी लाइफ से सारी नेगेटिविटी दूर जा रही है। अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई बीमारी है, सारी चीज़ों के बारे में आप बोल सकते हैं कि मेरे शरीर से जो भी बीमारियां हैं वो दूर जा रही हैं, निकल रही हैं। आपके घर में आपको नेगेटिव फील होता है वो भी आप बोल सकते हैं नहाने टाइम। इतना बोलने के बाद जब आप सिंपल वाटर से नहा रहे हैं तब आपको बोलना है thank you universe, I am so happy and grateful, मेरी लाइफ में बहुत सारी पॉजिटिविटी आ गई है, मैं मनी मैग्नेट हूँ, मैं सनशाइन हूँ, मैं बहुत ज़्यादा खुश रहती हूँ या रहता हूँ। इस तरह से आप अफर्मेशन लगाइए और स्नान कर लीजिए। आप देखिए कैसे मैजिक होना शुरू हो जाता है आपके लाइफ में। अब इसके बाद अगर आप दोपहर में भी कुछ करना चाहते हैं तो आप मनी म्यूज़िक आती है, ठीक है, आप सर्च करेंगे यूट्यूब पर तो आपको बहुत सारी ऐसे म्यूज़िक मिल जाएंगी जिसको आप बजा के छोड़ देंगे अपने घर में तो आपके घर में मनी का फ्लो बढ़ जाएगा। इसी तरह से ऐसे बहुत सारे मंत्र हैं जिसे आप बजा देंगे तो आपके घर में पॉजिटिविटी आएगी, समृद्धि आएगी। जिसमें सबसे पावरफुल मंत्र है, अगर पूर्णिमा के दिन बजाना है तो विष्णु सहस्त्र नाम, इसे आप बजा के छोड़ दीजिए, आपको बहुत ज़्यादा स्पेशल फील होगा। इवनिंग के टाइम आपको मेडिटेशन फिर से ज़रूर करना है। पीसफुल मेडिटेशन कर लीजिए या मून मैजिक बिगिन now, चांद की रोशनी में बैठ जाइए और इस स्विच वर्ड को चैंट कीजिए और अपनी किसी भी Wish को फील कीजिए कि वो पूरी हो गई है। इसकी वीडियो पहले से अपलोडेड है जिसे आप चेक कीजिए और उसे फॉलो कर सकते हैं।
इसके अलावा आप water technique ज़रूर कीजिएगा, जो कि पहले भी मैंने बताया था, क्योंकि मून के आगे जो हम लोग पानी रखते हैं, मून की रोशनी में जो पानी रखते हैं, वो पानी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाता है। और उस मैजिकल वाटर से ना आप कुछ भी मांगेंगे तो वो आपको इंस्टेंट मिलता है। और इसके ऊपर मैंने कुछ ही टाइम पहले वीडियो अपलोड किया था कि इसे आप हर दिन कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ फुल मून को ही करना है। वाटर थेरेपी वाली बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल पर हैं, तो प्लीज़ उसे चेक कीजिए, ठीक है। आपको जो वीडियो चाहिए टॉपिक के साथ मेरे चैनल का नाम टाइप कीजिए, आपको वो वीडियो इंस्टेंट मिल जाएगी और आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा आपको पूर्णिमा के दिन यानी फुल मून वाले दिन अपने टेरेस के ऊपर ज़रूर कुछ टाइम बैठना चाहिए। 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, आधे घंटे ज़रूर बैठना चाहिए, क्योंकि पूर्णिमा के दिन चाँद से जो रोशनी निकलती है उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है अगर आप इसका सही तरीके से इस्तेमाल करें तो। आप वहाँ बैठ के मेडिटेशन कर सकते हैं, मून को देख के पॉजिटिव सोच सकते हैं, अपने विश के बारे में सोचिए, आप जिस तरह से अपनी लाइफ को देखना चाहते हैं उसे डिज़ाइन करके सोचिए, जैसे कि आप उस तरह की लाइफ जी रहे हैं जिस तरह का आप ड्रीम देखते हैं कि मैं इस तरह की लाइफ जीता या जीती, तो आप उसे फील कीजिए कि आप वैसी ही लाइफ जी रहे हैं। ये छोटे-छोटे काम करने से आप धीरे-धीरे अपनी लाइफ में इतना आगे बढ़ जाएंगे कि एक या दो साल पहले जिन लोगों ने आपको देखा होगा, बात किया होगा, वो लोग दो साल बाद अगर देखेंगे तो उन्हें समझ में नहीं आएगा कि ये अनएक्सपेक्टेड चेंज इसके लाइफ में, इसके अंदर कहाँ से और कैसे आया। करके देखिए और अपना सक्सेस स्टोरी मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप लोगों को पता है कि आप सभी की सक्सेस स्टोरी इस चैनल के लोग सुन के बहुत मोटिवेट होते हैं, तो शेयर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का ध्यान रखिए और अपनों का भी ध्यान रखिए। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट रह गया है तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है skywing222, वहाँ फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। So God bless you and thanks for watching. Bye.